इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं friends कि google photos ऐप में bin का ऑप्शन क्या होता है और आप इसे कैसे यूज कर सकते हैं। जब आप अपने google photos ऐप में जाएंगे और यहाँ लाइब्रेरी पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ bin का ऑप्शन मिल जाता है। तो ये क्या होता है और इसे कैसे यूज किया जाता है मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए ज़्यादा समय ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाले नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल के ऑप्शन पर जरूर क्लिक करिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए friends आपको google photos में जाना है और, और आपको यहाँ लाइब्रेरी पर क्लिक करना है, bin पर क्लिक करना है। तो, तो देखिए bin option क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ कि दोस्तों आप अपने google photos में जितने भी फोटो जितने भी फोटो का बैकअप लिया हुआ रहता है, तो दोस्तों अगर आप यहाँ से किसी भी फोटो को डिलीट कर देंगे तो दोस्तों ये फोटो जो है आपके bin option में जाकर सेव हो जाएगा। एग्जाम्पल के लिए देखिए मैं यहाँ पर अपने एक फ़ोटो को सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ डिलीट वाला बॉक्स पर क्लिक करके और यहाँ अलाउ पर क्लिक कर देता हूँ। अब दोस्तों आप देख सकते हैं लिखा हुआ आ गया मूव्ड टू the bin, मतलब कि ये जो है bin में चला गया। अब दोस्तों हम यहाँ लाइब्रेरी पर क्लिक करते हैं, bin पर क्लिक करते हैं और आप देख सकते हैं कि हमारा वो फोटो जो है यहाँ पर आ चुका है। अब दोस्तों देखिए क्या होगा कि यहाँ पर आपका वो फोटो जो है साठ दिन तक रहेगा, जो फोटो का आप बैकअप लिए होंगे अपने google photos में, तो वो फोटो जो है यहाँ पर साठ दिन तक रहेगा। अगर आप चाहें तो वापस इसे आप अपने google photos में रिस्टोर कर सकते हैं और अगर आप साठ दिनों तक रिस्टोर नहीं करेंगे तो फिर आपका वो फोटो जो है हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगा। और दोस्तों मान लीजिए कि आपने google photos से कोई ऐसा फोटो डिलीट करके bin में भेज दिया है जो फोटो का बैकअप नहीं लिया गया है, तो दोस्तों वो फोटो जो है यहाँ bin option में सिर्फ जो है तीस दिन तक रहेंगे। आप तीस दिनों तक चाहें तो रिस्टोर कर सकते हैं और अगर रिस्टोर नहीं करेंगे तो फिर तो फिर आपका वो फोटो जो है डिलीट कर दिया जाएगा। अब दोस्तों आप रिस्टोर कैसे कर सकते हैं फोटो या फिर वीडियो को, तो आपको जिस भी फोटो को रिस्टोर करना है उस फोटो पर आप फिंगर से लॉन्ग प्रेस करिए। अगर आपको और भी फोटो को रिस्टोर करना है तो उस फोटो या फिर वीडियो को सिलेक्ट कर लीजिए। सिलेक्ट कर देने के बाद आप यहाँ रिस्टोर पर क्लिक कर दीजिए और उसके बाद आप यहाँ अलाउ पर क्लिक कर दीजिए, तो वापस जो है आपका ये फोटो जो है आपके google photos में आ जाएगा। तो इस तरीके से आप जो है google photos में bin option का यूज कर सकते हैं। अगर यहाँ पर वीडियो पसंद आया है, वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब जरूर करिएगा।